Sampling का मतलब होता है कि you choose a number of people और अ ग्रुप जिनसे आपने डाटा इकट्ठा करना है अपनी रिसर्च के लिए। इसका पर्पस ये होता है कि आप टेस्ट करें हाइपोथेसिस को उस सिलेक्टेड पॉपुलेशन के बारे में जिसमें से आप वो सैंपल निकाल रहे हैं। आपने एक मिसाल सुनी होगी, चावल की देग में से एक दाना, लेकिन रिसर्चर एक दाना नहीं निकालता, वो एहतियातन बहुत से नंबर ऑफ पीपल को देख लेता है जितनी मुनासिब हो सैंपल उस ख़ास रिसर्च के लिए, ताकि उन पैरामीटर्स का एस्टिमेट किया जा सके जिसके हिसाब से आप अपनी रिसर्च के सवाल पूछ रहे हैं। दो तरह की Sampling होती है, प्रोबेबिलिटी और नॉन प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी का ये मतलब होता है कि every single person has equal chance of being selected from the population. तो ये जैसे आपने वो कुर्रा अंदाजी होती है, कोई भी सौ नाम डाले हुए हैं, आप उसमें से बीस उठा लेते हैं तो कोई भी उठाया जा सकता था, कोई इक्वल है, आपने कोई देख के नहीं उठाया। ये सबसे वैलिड और काबिल भरोसा रिजल्ट जो हैं प्रोड्यूस करते हैं रैंडम प्रोबेबिलिटी Sampling, और ये पॉपुलेशन को रिफ्लेक्ट भी करते हैं। प्रोबेबिलिटी इस तरह भी होती है कि अगर आपने एक जार में पचास सफ़ेद चॉकलेट और पचास काले चॉकलेट डाले हुए हैं तो इक्वल चांस है कि जब आप उसमें से पचास निकालेंगे तो उसमें वाइट एंड ब्लैक मिक्स होगा, कभी भी नहीं होगा कि पूरे पचास वाइट निकल आए। तो जब आप सैंपल पॉपुलेशन से लेते हैं प्रोबेबिलिटी इसी तरह होती है, ख़ासतौर पे अगर बड़ा सैंपल हो, और ये उसको रिप्रेजेंट भी करता है कि एक्चुअली वो कितने लोग हैं जिनमें से आप ले रहे हैं। किसी ख़ास कम्युनिटी के रहने वाले स्टूडेंट्स किसी स्कूल के। अब अगर आप रैंडमली प्रोबेबिलिटी के हिसाब से चूज़ करते हैं तो उसमें इंटेलिजेंट, छोटे, लंबे, लड़का लड़की, गांव से आने वाले, एफएससी करने वाले, एफए करने वाले, उनमें से हर एक में से कोई ना कोई आ जाएगा। तो ये इसका मकसद होता है। प्रोबेबिलिटी दो तरह का सैंपल करते हैं सिलेक्ट, एक रैंडम और एक स्ट्रेटिफाइड। रैंडम जैसे मैंने बताया कि आपने एक लिस्ट ले ली है सौ स्टूडेंट्स की, उसमें से पहला, तीसरा, पाँचवां, छठा, सातवां आपने उठा लिए हैं, एक ग्रुप में डाल दिए हैं और आपने बाकी के दूसरे में, तो वो बड़ा मिक्स सा होता है और उसको रैंडमली किया जाता है। उसमें कोई हमारी इस तरह का प्लान नहीं होता कि हम ख़ास किस्म के लोगों को लें। स्ट्रेटिफाइड जो है वो ये होता है कि उसमें आप स्ट्रेटा डिफाइन कर लेते हैं, अमीर, गरीब, ग्रीन टाउन के रहने वाले या मजदूर पेशा या वाइट कॉलर वर्कर या आर्टिस्ट या डॉक्टर्स, तो वो हम वो स्ट्रेटा सोसाइटी के डिसाइड करके और उसके बीच में से फिर लोगों को उठाते हैं। तो आपने गांव या शहर का लेना हो तो ये जो मैंने बताया रैंडम Sampling का, रिसर्चर ने क्या किया कि उसने सौ एम्प्लॉइज़ कोका कोला कंपनी के लेने थे, तो उसने हर एक को एक नंबर दे दिया वन टू थाउजेंड और उसमें से फिर रैंडमली सौ लोग निकाल लिए।
Stratified mini reproduction of population होती है। पहले आप पॉपुलेशन को उसकी करेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से डिवाइड करते हैं, कितनी औरतें हैं, कितने लोग किस क्लास के हैं, क्या काम कर रहे हैं, education level, religion, Muslim, non Muslim, whatever, और उसके रैंडम सैंपल से जितने ये भी अच्छे होते हैं बल्कि बेहतर होता है स्ट्रेटिफाइड। इसका बड़ा डिटेल पहले से एडवांस तैयारी करनी पड़ती है कि आपको अपनी पॉपुलेशन का पता हो, एंड इसको कंस्ट्रक्ट करना ज़रा मुश्किल होता है। नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पल्स जो हैं वो प्रोबेबिलिटी से कम होते हैं लेकिन आसान होते हैं, और वो लिमिटेड है क्योंकि आपने तो खुद ही लिया हुआ है कुछ लोगों को। रिसर्चर रैंडम और स्ट्रेटिफाइड जब ना ले सके या महंगा हो तो फिर हम नॉन प्रोबेबिलिटी करते हैं। इसमें जनरलाइज करने की परवाह नहीं हमें होती, इसमें हम कोटा भी मुकर्रर कर सकते हैं, पर्पजिव भी कर सकते हैं, कन्वीनियंस कोई भी जा रहा है हमने उससे वो सवाल पूछ लिया। पर्पजिव मैंने सिर्फ डॉक्टर बनने वाले बच्चे लेने हैं, मेडिकल लेने हैं, तो कोटा जो है वो फिर आप डिसाइड कर लेते हैं कि इतनी औरतें इतने मर्द, और उनमें से हमने प्रपोर्शन जो है वो ले लेनी है। पर्पजिव सैंपल जो है वो नॉन रिप्रेजेंटेटिव सैंपल होता है। इसमें स्नोबॉल भी होता है कि आप किसी को जानते हैं जिसने कैंसर की ट्रीटमेंट कराई हो, आप किसी को जानते हैं जो पहाड़ी इलाकों से आया हुआ हो, तो एक से दूसरा आपको बता देता है। इस तरह आ, कई पॉपुलेशंस में आप लोगों तक पहुंच जाते हैं, जैसे ड्रग यूज़र्स हैं वो एक से दूसरे तक आप पहुंच सकते हैं। मुश्किल होता है वरना ऐसे लोगों को ढूंढना। तो पर्पसिव ये है कि मैंने ख़ास ही तरह के लोग लेने हैं। कन्वीनियंस कोई भी जो आपको चलता फिरता मिलता है, जो भी कहीं बैठा हुआ मिलता है, क्योंकि आपकी रिसर्च ही ऐसी है कि आपको कोई ख़ास सैंपल नहीं चाहिए।